तो डोनेशन को लेकर के लोगों के मन में बहुत दुविधाएं रहती हैं, myths हैं, उसको दूर करें। पहला तो लोगों का भ्रम है कि ट्रांसप्लांट में खर्चा बहुत आ जाएगा। हम लोगों ने ट्रांसप्लांट को बहुत अफोर्डेबल कर दिया है और डायलिसिस की तुलना में ट्रांसप्लांट ओवरऑल ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है। और चूँकि डायलिसिस में मरीज़ को बार बार आना पड़ता है, तो डायलिसिस की तुलना में ट्रांसप्लांट में रिहेबिलिटेट होना या जॉब लगना ज़्यादा आसान है। एक लोगों को भ्रांति रहती है डोनर को कि कहीं किडनी देने से अपंगता ना आ जाए, ऐसा नहीं होता। डोनर की कंप्लीट चेकअप करने के बाद उनकी सहमति से ही हम प्रोसीड करते हैं और एक किडनी देने के बाद भी इंसान स्वस्थ रह सकता है। हाँ, सुपरविजन में रहना तो हर मरीज़ को चाहिए। ट्रांसप्लांट में किडनी देने के बाद डोनर को दवा खाने की कोई आवश्यकता नहीं होती। हाँ, ट्रांसप्लांट के मरीज़ को दवा रेगुलर खाना पड़ता है और उन्हें सुपरविजन में रहने की ज़रूरत है। एक समस्या आ जाती है कि भारत में फैमिली जो हैं छोटे हो रहे हैं और लोगों को organ donation की आवश्यकता ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं वेटिंग लिस्ट ट्रांसप्लांट का बहुत बढ़ रहा है। तो इसका समाधान है कैडावरिक ट्रांसप्लांट या मरणोपरांत ट्रांसप्लांट। तो हम लोग सभी अपने अंगों को प्लेज कर सकते हैं। ऐसा है कि ब्रेन डेथ के बाद एक कुछ पीरियड होता है जिस पीरियड में अंग निकाल के किसी ज़रूरतमंद को दे करके उनको जीवन दान दिया जा सकता है। तो इस organ donation डे के दिन हम संकल्प लें कि इस अंग को इस तरह जला के राख करने से अच्छा है कि किसी को जीवन दान दे के उसको हम एक पुण्य का काम करके जाएं। धन्यवाद।